हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? My name is Shifat Ahmed, आपकी बायोलॉजी मेंटर। हम लोगों ने Nutrition स्टार्ट किया था और Nutrition में हम लोग प्लांट Nutrition और एनिमल Nutrition अच्छे से कंप्लीट कर चुके थे। तो आज के लेक्चर में हम लोग ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे। ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम मतलब अगर कुछ हम लोग खाते हैं, खाने के बाद इंटेस्टाइन में जाके वो पचता है, फिर उसके बाद एक्सक्रीट आउट हो जाता है, तो वो, वो वाले प्रोसेस को हम लोग डाइजेशन बोलते हैं। डाइजेशन मतलब हम पहले वाले क्लास में बताए थे कि अगर कोई मैक्रो मॉलिक्यूल, बड़ा वाला मॉलिक्यूल छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाता है कुछ एंजाइम्स और वाटर के मदद से, तो ये वाले प्रोसेस को हम लोग डाइजेशन बोलते हैं। और ये कहाँ होता है? ह्यूमन के अंदर बॉडी में होता है, ठीक है। ह्यूमन के अंदर ये बॉडी में होता है। एक कोऑर्डिनेटेड सिस्टम है जो सिस्टम को हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम के नाम से जानते हैं। ओके, तो डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट कैसे होता है? ये ना नॉर्मली एक पाइप की तरह होता है। अगर आपको पाइ-, पाइप से कोई चीज़ ट्रांसपोर्ट करना है, जैसे कि यहाँ पे एक बॉटल है, एक डब्बा है, यहाँ पे पाइप लगा है, ठीक है। आप ऊपर से कोई सामान नीचे डाल रहे हो तो वहाँ पे एक पाइप का ज़रूरत है ना, तो वो पाइप के अंदर आपका पूरा पानी या फिर आपको जूस वगैरह है तो वहाँ पे आप नॉर्मली क्या करते हो, वो पाइप के थ्रू पहुँचा देते हो। तो वैसे ही कुछ हमारे अंदर भी एक, एक सिस्टम बना हुआ है कि खाना बस इसी के अंदर से जाएगा। ऐसा नहीं कि आप खाना खाए आपके ट्रैकिया में घुस गया, वो ऑसोफेगस में जाता है, फिर इंटेस्टाइन में जाता है, large intestine, small intestine, rectum, फिर एनल से बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। तो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ने से पहले आपको पूरा पता होना चाहिए कि ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आती है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इंजेशन करते हैं। इंजेशन मतलब कोई चीज़ निगलना। अगर कोई भी चीज़ हम लोग खा रहे हैं तो वो किसके थ्रू खाते हैं? हम लोग माउथ के थ्रू खाते हैं। माउथ में क्या करते हैं हम लोग? चबाते हैं, जिसको हम लोग चूइंग के नाम से जानते हैं। और चूइंग को एक, अगर हाईफाई हम लोग साइंस स्टूडेंट है ना, तो हम लोग हाईफाई क्या बोलते हैं उसको, मैस्टिकेशन, ठीक है। मुंह में हो गया, फिर उसके बाद हम लोग डाइजेस्ट करते हैं खाना, जो नॉर्मली कहाँ पर होता है, कुछ कुछ खाना मुंह में भी डाइजेस्ट हो जाता है। जैसे कि अगर आप बात करो, जब आप कोई भी चीज़ चुइंग करते हो या फिर मैस्टिकेशन करते हो तो वहाँ पे जो भी मैक्रो मॉलिक्यूल है वो छोटा-छोटा होना स्टार्ट मुंह से ही स्टार्ट हो जाता है। फिर वो ऑसोफेगस से जाके स्टमक में जाते हैं। स्टमक में जाने के बाद क्या होता है कि वहाँ पे थोड़ा डाइजेशन हुआ और गला, फिर उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में गया और थोड़ा सा छोटा में हुआ, तो पूरा डाइजेशन नीचे की तरफ होता है। फिर उसके बाद अब्जॉर्प्शन होता है। अब छोटे-छोटे टुकड़ों में तो आप जो खाए हैं वो टूट गया, अब इसको तो अब्जॉर्ब करना है ना सेल के अंदर, या फिर तो वो अब्जॉर्प्शन कैसे होता है? नॉर्मली ये सेल है, ये सारे मैक्रो मॉलिक्यूल ये सेल के अंदर चले जाते हैं। अब ये जैसे मैक्रो मॉलिक्यूल सेल के अंदर चले गए तो वहाँ पे क्या होता है ना, सेल के प्रोटोप्लाज्म के अंदर घुसने वाले मैकेनिज्म को हम लोग एसिमिलेशन बोलते हैं। अब्जॉर्प्शन हो गया, अब्जॉर्प्शन के बाद एसिमिलेशन, फिर उसके बाद हम लोग एक्सक्रीट आउट कर देते हैं ना फॉर्म ऑफ फीकल मैटर।
उसको हम लोग एजेशन बोलते हैं। तो ये डायग्राम के थ्रू समझते हैं। सबसे पहले तो माउथ पे आते हैं, ठीक है। माउथ पे कौन कौन सी चीज़ लाई करते हैं? सबसे पहले तो हमारा टंग है, टीथ है। टीथ में आप माउथ खोलो और ऊपर वाला जो सरफेस है उसको टच करो तो वहाँ पे आपको क्या नज़र आएगा ना कि ये थोड़ा हार्ड वाला पोर्शन है, तो उसको हम लोग हार्ड पैलेट बोलते हैं। फिर उसके बाद अपने टंग के थ्रू आप पीछे पीछे टच करते जाओ थोड़ा पीछे की तरफ, तो आपको वो जो हार्ड पैलेट है वो थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट दिखाई देने लगेगा। जैसे कि अगर ये आपका माउथ है, यहाँ से आप खाना एजेक्ट कर रहे हो तो ये वाला जो सरफेस है ऊपर वाला वो थोड़ा सा हार्ड होगा। फिर आप जब अंदर की तरफ जाते हो तो ये सॉफ्ट हो जाता है, फिर और अंदर की तरफ जाते हैं तो एक ऐसा फॉर्म हो जाता है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑव्यूला, ठीक है। तो इसको सॉफ्ट पैलेट, हाफ पैलेट बोलते हैं। कहाँ पे लाई करते हैं? मुंह पे। मुंह में और क्या है हमारे दांत है, दांत को भी अच्छे से पढ़ेंगे हम लोग। फिर उसके बाद थोड़ा नीचे आते हैं हम लोग। थोड़ा नीचे आने के बाद पता चलता है कि ट्रैकिया भी है और ऑसोफेगस भी है, लेकिन अभी हम लोग डाइजेशन पढ़ रहे हैं तो ट्रैकिया का कोई काम नहीं है, तो हम लोग ऑसोफेगस पढ़ते हैं। ऑसोफेगस से क्या होता है, जो आप खाना खाए हो मतलब चबाए हो वो एक बोलस में कन्वर्ट हो जाता है, कुछ ऐसे फॉर्म में खाना कन्वर्ट हो जाता है और ये ऑसोफेगस से नीचे आना पाइप की तरह स्टार्ट कर देता है। ऑसोफेगस ये वाला स्ट्रक्चर हो गया। फिर उसके बाद नीचे आने के बाद खाना चला गया स्टमक में, ठीक है। अब यहाँ पे खाना कितने देर तक रहता है, ये स्टमक है, खाना फोर टू फाइव आवर्स यहाँ पे स्टे करता है। अब ये चार से पाँच घंटा खाना स्टमक में क्या करता है, नॉर्मली क्या होता है ना कि जब खाना स्टमक में रहता है तो स्टमक क्या करता है, एच सी एल रिलीज़ करने लगता है कि मतलब अगर आप कुछ टफ खाए हो या फिर कुछ ऐसा खाए हो जिसको डाइजेस्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है तो खाना एच सी एल से मिलता है, फिर उसके बाद एक स्ट्रक्चर बना देता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, काइम, ठीक है। फिर उसके बाद चार पाँच घंटा हो जाता है तो खाना यहाँ से नीचे आता है और ये वाले स्ट्रक्चर को हम लोग डिओडेनम के नाम से जानते हैं। डिओडेनम में मैक्सिमम डाइजेशन होता है, मतलब यहाँ पे ये जो लीवर है, लीवर से एंजाइम्स आते हैं, फिर उसके बाद पैंक्रियास इधर लाइक कर रहा है, यहाँ से एंजाइम्स आते हैं, सब डिओडेनम में जाते हैं। डिओडेनम में मैक्सिमम डाइजेशन होने लगता है, मतलब जितना हो सके उतना डाइजेस्ट होने लगेगा। डिओडेनम के बाद ये वाला पीछे वाला स्ट्रक्चर है, जैसे कि ये डिओडेनम है, फिर उसके बाद खाना ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जो अंदर में घुमा घुमा सा स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, इसको हम लोग स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन जैसे कि ये डिओडेनम से स्टार्ट हुआ है, फिर उसके बाद अंदर में जाके ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर बन गया है ना। तो डिओडेनम के बाद कुछ थोड़ा लेंथ तक क्या होता है, जियोजिनम होता है, जेजुनम होता है, ठीक है। फिर उसके बाद जो पूरा होता है उसको हम लोग ईलियम के नाम से जानते हैं। तो तीन पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन का। अब आता है लार्ज इंटेस्टाइन। जैसे कि खाना यहाँ पे चला गया तो ऐसे करके फोल्ड करके लार्ज इंटेस्टाइन पे आता है। लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, जो सबसे पहले वाला पोर्शन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिकम बोलते हैं। अब सिकम में क्या क्या होता है, सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ सिम्बायोटिक बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, सिम्बायोटिक बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। सिम्बायोटिक का मतलब सबको पता है क्या होता है कि एक ऐसा एसोसिएशन जहाँ पर दोनों, मतलब यहाँ पे होस्ट भी जो हम लोग हैं और जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया को तो शेल्टर मिल रहा है और हम लोग को वो बैक्टीरिया का वजह से क्या मिल रहा है ना, ये बैक्टीरिया क्या करता है कि अगर हम लोग कोई विटामिन बी ट्वेल्व खाए हैं तो वो विटामिन बी ट्वेल्व की मदद से आर बी सी को मेच्योर करने में हेल्प करता है, आर बी सी मैचुरेशन में हेल्प करता है, ठीक है। फिर उसके बाद खाना यहाँ से ऊपर जाता है, ये वाले स्ट्रक्चर को हम लोग असेंडिंग कोलोन के नाम से जानते हैं। फिर खाना ऐसे करके ट्रैवल होता है, ठीक है। हम हाइलाइटर से मार्क कर देते हैं जो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा आपको। खाना सबसे पहले इधर से गया ऐसे, फिर उसके बाद ये ट्रांसवर्स कोलोन है, ट्रांसवर्स कोलोन में खाना गया, फिर उसके बाद ये नीचे की तरफ आया, ये डिसेंडिंग कोलोन के नाम से जाना जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है जो ऐसे करके घुमा हुआ है, उसको हम लोग सिग्मॉइड कोलोन बोलते हैं। फिर उसके बाद खाना जितने भी अनडाइजेस्टेड फूड है जो अब डाइजेस्ट नहीं हो सकता है वो रेक्टम में आके स्टोर हो जाता है, और जब ब्रेन में वॉलेंट्री सिग्नल्स जाते हैं तो वो एनस के थ्रू बाहर निकल जाता है। तो होप सो आपको स्ट्रक्चर पता चल गया होगा कि कौन-कौन से ऑर्गन है जो डाइजेशन सिस्टम में हेल्प करते हैं, और इसको डाइजेस्टिव सिस्टम को हम लोग एलिमेंट्री सिस्टम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एलिमेंट्री सिस्टम, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करते हैं ना कि माउथ को अच्छे से पढ़ते हैं, ऑसोफेगस को अच्छे से पढ़ते हैं, स्टमक को, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, इसमें जितने एंजाइम्स वगैरह आते हैं, एक्चुअल में डाइजेशन कैसे होता है, सब कुछ स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आया माउथ, क्योंकि हम लोग खाना शुरुआती कहाँ से करते हैं, अगर हम लोग के पास माउथ नहीं होगा तो हम लोग खाना इंजेक्ट कहाँ से करेंगे। तो नॉर्मल एक, एक प्रॉपर ह्यूमन के पास अच्छा सा माउथ होता है, उनमें दांत भी होते हैं, टंग भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ होते हैं। तो माउथ का डेफिनेशन तो कोई पढ़ने वाला नहीं है, लेकिन तब भी पढ़ लेते हैं। It contains mainly tongue, teeth, tongue है हमारे माउथ में, टीथ है। Mouth is a cavity bonded by muscles. हमारे माउथ में क्या बहुत सारे मसल्स प्रेजेंट है, आपके इनर मसल्स है, ऊपर वाले मसल्स है, नीचे वाले मसल्स है। Other soft tissue and bones. अब कुछ कुछ सॉफ्ट टिश्यूज़ भी है हमारे माउथ में। कौन से सॉफ्ट टिश्यूज़ है आप सबको बताएगा? कंपाउंड टिश्यू है ना, कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू, ये टिश्यू वाले चैप्टर में अच्छे से पढ़े थे हम लोग ना। फिर उसके बाद हमारे माउथ में कुछ बोन्स भी है, ऊपर वाला स्ट्रक्चर जो है, यहाँ वाला स्ट्रक्चर ऊपर में तो बोन लाई करता है। It communicate with the exterial through the oral aperture between the lips and opens behind the pharynx. Pharynx मतलब क्या होता है, अगर आप यहाँ पर कुछ खाए, जैसे कि आपका माउथ समझ लो, ठीक है, यहाँ से आप कुछ खाए और यहाँ से आप नाक के थ्रू सांस लिए, तो हवा भी गया और खाना भी गया, दोनों एक जगह पे आके मिल जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फेरिंग्स बोलते हैं।
ठीक है। अब माउथ में देखते हैं, माउथ में क्या क्या प्रेजेंट है। सबसे पहले तो टीथ प्रेजेंट है। टीथ के बाद आपका नॉर्मली ये जो ये वाला स्ट्रक्चर होता है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पैलेट बोलते हैं। पैलेट दो टाइप का होता है, hard palate and soft palate. Hard palate मतलब अगर यहाँ से स्ट्रक्चर देखें, अगर इतना स्ट्रक्चर देखें, ये सारा क्या हो गया, हार्ड पैलेट हो गया। ये सारा क्या हो गया, हार्ड पैलेट, ठीक है। फिर उसके बाद उसका नीचे वाला स्ट्रक्चर देखें अगर इधर से, ये क्या हो गया, ये हो गया सॉफ्ट पैलेट। ओके, अब सॉफ्ट पैलेट और पीछे जाता है, फिर और सॉफ्ट हो जाता है, ठीक है। तो वो वाले सॉफ्ट वाले स्ट्रक्चर को, मतलब ये वाले स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑव्यूला। ओके, फिर ये वाला हमारा टंग है, सबको पता है। फिर उसके बाद हमारे टंग में कुछ टॉन्सिल्स प्रेजेंट होते हैं पीछे की तरफ, जो फूल जाता है तो बहुत तकलीफ़ होता है, खांसी वगैरह आने लगता है। फिर अंदर वाला पोर्शन को थ्रोट बोलते हैं। फिर उसके बाद कैरेटिनाइज गैंग्लिया, ये सब आपको पढ़ना नहीं है क्योंकि हम लोग एपिथेलियल टिश्यू में अच्छे से ये सब कंप्लीट करके आए हैं। कैरेटिनाइज क्या होते हैं, नॉन कैरेटिनाइज क्या होते हैं, कहाँ पे लाई करते हैं। तो माउथ में जो जो स्ट्रक्चर है सब समझ में आया होगा। अब एक एक स्ट्रक्चर को अच्छे से पढ़ते हैं, मतलब अगर हम माउथ पढ़ रहे हैं तो माउथ में हम लोग टंग को अच्छे से पढ़ते हैं कि टंग क्या रोल प्ले करता है डाइजेशन में, टीथ क्या रोल प्ले करता है डाइजेशन में, सब कुछ कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले टंग आता है, ठीक है। टंग क्या होता है? टंग नॉर्मली एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जिसमें बहुत छोटे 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 टेस्ट बड्स प्रेजेंट होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल टंग जो है हमारे माउथ का एक मूवेबल पार्ट है, आप अपना टंग को इधर उधर घुमा सकते हो, लेकिन इतना आप उसको अपने टंग माउथ से बाहर नहीं निकाल सकते। क्यों? क्योंकि नॉर्मली एक वो मसल से अटैच होता है आपके लोअर जॉ में। वो मसल को हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रेनुलम। ओके, ये बहुत अच्छा सा टॉपिक है। अब हमारे टंग के ऊपर कुछ टेस्ट बड्स प्रेजेंट होते हैं। अब सबका टेस्ट बड्स अलग होता है। किसी किसी को पता चले कि अगर आपको कोई चीज़, कोई डिश पसंद है लेकिन आपके कज़न्स है या फिर कोई और, उसको वो पसंद नहीं है, इसका मतलब क्या कि आपका और उसका टेस्ट बड्स अलग है। अब वो टेस्ट बड्स कैसे होते हैं, ये टेस्ट बड्स को हम लोग जूम किए फिर देखें तो छोटा सा बर्ड टाइप का स्ट्रक्चर है जिसमें कुछ न्यूरॉन वगैरह है, फिर नीचे नर्व्स प्रेजेंट है। ये नर्व्स क्या करता है, सीधा कनेक्ट होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम से। अब सेंट्रल नर्वस सिस्टम सिग्नल देता है वो आदमी को जैसा उसकी पसंद है। अगर उसको कोई कोई डिश पसंद पसंद नहीं आ रहा है तो वो क्या करेगा कि उसको रिजेक्ट कर देगा और बोलेगा कि हमको पसंद नहीं है, तो उसका टेस्ट बड्स के अकॉर्डिंग उसको वो चीज़ पसंद नहीं आ रहा है। तो हमारे टंग्स पे ये वाला चीज़ पाए जाते हैं, ठीक है।
डेफिनेशन देखते हैं। The muscular tongue attach with a hyoid. Hyoid क्या होता है? लोअर जॉ के नीचे एक बोन प्रेजेंट होता है, उसको हम लोग हाइलॉइड बोन बोलते हैं। एंड मैंडिबल बोन्स, और जो नीचे वाला बोन होता है उसको हम लोग मैंडिबल बोन्स के नाम से जानते हैं। Okay, it is located in a floor of the mouth and bears many tiny projection known as papillae. ये जो टाइनी प्रोजेक्शन है उसको हम लोग पैपिलाई बोलते हैं। On a upper surface taste buds are present in some of these papillae, और टेस्ट बड्स इसी पैपिलाई के ऊपर लाई करते हैं। तो होप्स आपको टंग समझ में आया होगा, इसका फंक्शन क्या है, कैसे करके अटैच है, कितने टेस्ट बड्स है, क्यों किसी को कोई खाना पसंद आता है, किसी को पसंद नहीं आता है, टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब स्टार्ट करते हैं तीत। तीत बहुत ज़रूरी होता है, अगर आप कुछ खा रहे हो तो उसको मैस्टिकेट करना, उसको चबाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ना, तो उसके लिए तीत का होना बहुत ज़रूरी है। अब जब तीत है तो हम लोग तीत को अच्छे से पढ़ भी लेते हैं, उसका एनाटमी पढ़ लेते हैं कि उसके अंदर में क्या क्या चीज़ प्रेजेंट है। अगर आपके दांत में कीड़ा लग जाता है तो आपको दर्द क्यों देता है, ये सब भी क्वेश्चंस वगैरह आप लोग पूछते होंगे खुद से, तो आज सब कुछ बताते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तीत क्या होता है ना, जो तीत का जो आपको वाइट वाला सरफेस दिख रहा है, आप अपना दांत देखे ही होंगे, तो ऊपर वाला जो सरफेस जिसके वजह से आपके दांत वाइट वाइट दिखते हैं उसको हम लोग इनामल बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग उसको? इनामल बोलते हैं। अब कहा क्या जाता है ना कि ये जो इनामल है ये ह्यूमन बॉडी का सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट बोन कंसीडर किया जाता है। This is this is the hardest bone, okay. फिर उसके बाद उसके नीचे वाला लेयर आता है जिसको हम लोग डेंटाइन बोलते हैं। डेंटाइन के बाद कुछ नर्व्स प्रेजेंट होते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पल्प। अब नॉर्मली अगर आपका आप अच्छे से ब्रश नहीं कर रहे हो, खाना खा रहे हो, तो क्या होता है आपके दांत में कैविटी लगना स्टार्ट हो जाता है। वो कैविटी जब इनिशियली लगा तो आपका दांत बस काला होता है, लेकिन आपको पेन नहीं होता है। लेकिन जब वो कैविटी आपके दांत के अंदर जाना स्टार्ट कर देता है, अंदर जाते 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 ये पल्प तक पहुंच जाता है, उसको खाना स्टार्ट कर देता है, तब आपके दांत में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। तब आपको ऐसा लगता है कि नहीं, अब हमको ये दांत निकलवाना पड़ेगा या फिर इसको कुछ करना पड़ेगा, डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा जो मेरा पेन रिलीव हो जाए। तो क्या पता चला इससे कि अगर आपके इनामल में कोई कीड़ा लगे तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब पल्प में कीड़ा लग जाए तो वहाँ पे आपको सेंसेशन या फिर दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। हमारा जो टीथ है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, ऊपर वाले हिस्से को क्राउन बोलते हैं और जो मस्कुरा का नीचे वाला रीजन होता है उसको रूट बोलते हैं। अब यहाँ से कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि ये पल्प जो है वो नॉर्मली उसमें जो नर्व्स आते हैं वो नर्व्स जाके कहाँ पे कनेक्ट होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर, ओके। और कुछ ब्लड वेसल्स भी प्रेजेंट होते हैं नर्व के अंदर, और नीचे वाला लेयर जो मस्कुरा के नीचे होता है उसको सीमेंटम बोलते हैं। अभी इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन ये कुछ कुछ है जैसे कि इनामल है, डेंटाइन है, पल्प है, ये सबको याद रख लीजिएगा। अब जब दांत पढ़ रहे हैं तो दांत क्या होता है ना, हमारा दांत तो नॉर्मली ज़िंदगी में दो बार आता है। एक बार तो मिल्क टीथ होता है, एक बार परमानेंट टीथ होता है। मिल्क टीथ मतलब जो बचपन में टीथ होते हैं, एक सर्टेन एज पे स्टार्ट होते हैं टूटना और एक सर्टेन एज पे स्टार्ट हो जाते हैं बंद हो, टूटना बंद हो जाते हैं।
तो वो वाले टीथ को हम लोग मिल्क टीथ बोलते हैं। अब टीथ का अरेंजमेंट, डेंटल फार्मूला देखते हैं हम लोग, डेंटल फार्मूला क्या होता है, डेंटल फार्मूला क्या होता है। ओके, डेंटल फार्मूला ना मतलब अगर आप अपना ऊपर वाला या फिर नीचे वाला एक कोई जॉ सेलेक्ट कर लो, हम नीचे वाला जॉ सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, मतलब ये नीचे वाला जॉ है आपका, इसमें सिक्सटीन टीथ्स लगे हुए हैं और उसको हम आधा कर दिए, पूरा मिरर इमेज की तरह बीच से आधा कर दिए, तो एक तरफ जितने टीथ हैं ना उसके अरेंजमेंट को हम लोग डेंटल फार्मूला बोलते हैं। हमारे माउथ में total four type of teeth present होते हैं। कौन कौन से फोर टाइप ऑफ टीथ? ये हाफ सेक्शन है नीचे वाले का, तो दो टाइप ऑफ टीथ जिसको हम लोग किसमें काम करते हैं, अगर कुछ बिस्किट खा रहे हैं आप, नॉर्मली एग्जांपल ले लो बिस्किट का, तो बिस्किट खा रहे हैं तो बिस्किट को तोड़ने के लिए जो टीथ इस्तेमाल आता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंसिजर, और वो सामने वाला टीथ होता है, ठीक है, और वो एक साइड में दो लगा रहता है, तो आगे वाले साइड में नीचे वाले साइड में नॉर्मली कितना हुआ, चार हुआ, ठीक है, क्योंकि दो इधर भी लगा होगा, है ना, ओके। फिर उसके बाद एक और तीत आता है जो नोकीला तीत होता है। ये तीत क्या करता है, कुछ भी खींचने के लिए, अगर आप मीट खा रहे हो तो वो तीत खींचने के लिए काम करता है, इसको क्या बोलते हैं, कैनाइन बोलते हैं। फिर उसके बाद पीछे वाला दांत आता है जो नॉर्मली चबाने में काम आता है, उसको हम लोग प्री मोलर के नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद उसके पीछे में तीन तीत और प्रेजेंट होते हैं जिसको हम लोग मोलर के नाम से जानते हैं। अब मोलर भी नॉर्मली दो ही डेवलप्ड होता है, लेकिन जब आप थर्टी टू ईयर्स के हो जाओ, जब आप नॉर्मली एटीन या फिर ट्वेंटी प्लस हो जाओ तो आपका एक और तीत निकलता है। वो तीत कभी कभी क्या होता है, जब निकलता है तो दर्द भी होने लगता है, तो वो तीत को हम लोग थर्ड मोलर बोलते हैं। सब कोई बोलता है ये विजडम टीथ है, विजडम टीथ है, ओके। तो upper half, upper of half and lower jaw teeth, इसको हम लोग डेंटल फार्मूला के नाम से जानते हैं। डेंटल फार्मूला का अच्छे से लिखते हैं। सबसे पहले इंसिजर एक हाफ में दो प्रेजेंट होता है, कैनाइन एक हाफ में एक प्रेजेंट होता है, प्री मोलर एक हाफ में दो प्रेजेंट होता है और मोलर एक हाफ में तीन प्रेजेंट होता है। लेकिन ऐसे हाफ अगर आप पूरा माउथ को डाइसेक्ट करो तो नीचे का दो पार्ट और ऊपर का दो पार्ट, तो आप क्या करोगे, सबको फोर फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो two into four eight, eight incisor है हमारे। अब एट इंसिजर कैसे, हम ये वाला डायग्राम में देख लो, ये एक दो तीन चार, ये चारों जो स्ट्रक्चर है इसको हम लोग इंसिजर के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये चारों क्या है, इंसिजर, ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला जो दांत आ रहा है इसको क्या बोलेंगे, कैनाइन बोलेंगे। फिर उसके बाद इसके पीछे जो ये दो तीत आ रहे हैं इसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रीमोलर बोलेंगे।
ये कितना प्रेजेंट है, दो इधर दो इधर, दो दो ऊपर दो नीचे, तो इंटू फोर तो करना ही पड़ेगा। फिर उसके बाद मोलर आ गया, मोलर कितने प्रेजेंट है, तीन प्रेजेंट है, लेकिन पूरे माउथ में कितने प्रेजेंट होंगे, थ्री इंटू फोर जो ट्वेल्व होता है। तो यही वाले अरेंजमेंट को अच्छे से लिखा गया है। तो टोटल ऑफ अबाउट हमारे थर्टी टू दांत होते हैं और थर्टी टू दांत को नॉर्मली टोटल डेंटिशन के नाम से भी जाना जाता है। तो डेंटल फार्मूला अगर आपको लिखना होगा तो आप कैसे लिखोगे, आप एक अपर हाफ ये वाला डायग्राम समझो कि हम यहाँ से आधा किए, उसके बाद यहाँ पे सबका नंबर लिखना स्टार्ट कर दिए। तो कैसे नंबर लिखाता है, I C P M M by I C P M M, incisor canine premolar molar, incisor canine premolar molar, ठीक है। इंसिजर कितने हैं, एक हाफ में दो, कैनाइन कितने हैं एक, प्रीमोलर कितने हैं दो, और मोलर कितने हैं तीन। वैसे करके नीचे भी टू वन टू थ्री। तो ये हमारा क्या है, डेंटल फार्मूला एक नॉर्मल अडल्ट का। तो होप सो आपको दांत अच्छे से समझ में आया होगा। दांत के बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं फेरिंग्स। फेरिंग्स जैसे मैंने बताया था, अगर हम लोग सांस ले रहे हैं, सांस लेने के बाद हम लोग खाना भी खा रहे हैं, दोनों एक जगह पे यूनाइट हो रहा है, ये वाले जगह पे यूनाइट हो रहे हैं, जिसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं, फेरिंग्स के नाम से जानते हैं। Where food and water mix, food and air mix, okay. अब जब फेरिंग्स पर ही रहे तो एक स्ट्रक्चर भी पा लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है ना कि अगर ये आप अपना माउथ का स्ट्रक्चर मानो तो ये नोज़ है, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल के नाम से जाना जाता है इसको। यहाँ से आप सांस लिए अंदर, सांस लेने के बाद यहाँ से ट्रैवल करके सांस यहाँ पे चला गया, ओके। फिर उसके बाद ये बकल कैविटी है, बकल कैविटी से आप खाना खाते हो, बकल कैविटी से खाना खाने के बाद क्या होता है कि खाना इधर गया, फिर उसके बाद इधर से अंदर चलेगा। अब ये वाला जो स्ट्रक्चर है ना, इसको हम लोग फेरिंग्स के नाम से जानते हैं। अब अगर आप सांस लेते हो तो नॉर्मली जो एयर है वो ऐसे ट्रैवल करके आपके ट्रैकिया में घुस जाता है। आगे आपका ट्रैकिया प्रेजेंट होता है, ट्रैकिया में घुस जाता है। लेकिन अगर आप खाना खाते हो तो खाना क्या होता है, वो ऑसोफेगस में घुस जाता है। अब ऑसोफेगस की ओपनिंग को हम लोग गलेट के नाम से जानते हैं, ओपनिंग ऑफ ऑसोफेगस। आप ना नोट्स बनाओ, क्योंकि ऐसे ऐसे नोट्स ना अच्छे लगेंगे, आप बाद में जब देखोगे कि कैसे हुआ है तो आपको सब समझ आएगा। ओके, तो अगर हम लोग सांस लिए तो सांस क्या होता है कि नॉर्मली ट्रैकिया में जाता है, और अगर हम लोग खाना खाए तो फूड क्या होते हैं, ऑसोफेगस में जाते हैं। तो अगर दोनों तो साथ में चल रहा है ना, तो ये जो ट्रैकिया है, अगर आप इसको ट्रैकिया मान लो, नीचे ट्रैकिया है, ट्रैकिया के अंदर एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग लैरिंग्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? लैरिंग्स बोलते हैं। लैरिंग्स क्या करता है ना, ये हमारा साउंड बॉक्स है। साउंड बॉक्स मतलब अगर लैरिंग्स किसी में प्रेजेंट नहीं हो, सब में होता है, लेकिन अगर किसी में इम्फंक्शनल और फंक्शन नहीं करे तो वो इंसान बोल नहीं पाता है अच्छे से, ठीक है। तो ये हमारा साउंड बॉक्स है। अब ग्लॉटिक्स के ऊपर ना एक ऐसा काइंड ऑफ स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग एपिग्लॉटिक्स के नाम से जानते हैं, एपिग्लॉटिक्स के नाम से जानते हैं। And opening of trachea is known as glottis.
ठीक है। अब जैसे कि आप खाना निगल रहे हो, खाना भी निगल रहे हो, उस समय अगर आप सांस लो, अगर नॉर्मली जब हम लोग खाना निगलते हैं ना तो उस समय वो इंस्टेंट पे क्या होता है कि हम, हम उस समय सांस नहीं लेते होते, और वही अगर आप खा रहे हो, खाना खाते खाते हंस रहे हो, तो उस समय क्या होता है कि आप निगल भी रहे हो और सांस भी ले रहे हो। तो क्या होता है, ये जो एपिग्लॉटिस है वो ऐसे जो कैप के तरह स्ट्रक्चर होगा, बंद ऐसे हो जाता है, जैसे कि एपिग्लॉटिस और नीचे ट्रैकिया बंद हो गया निगलने के वक्त। लेकिन जब आप हंस रहे हो तो क्या हो गया कि खाना भी नीचे आया, हवा भी नीचे आया और कुछ खाने के पार्टिकल जो है वो ट्रैकिया में घुस गए। अब ट्रैकिया में घुस गए तो ट्रैकिया तो एयर पाइप है, फूड पाइप तो है नहीं, तो वहाँ से क्या होगा, खाना बाहर निकलने का कोशिश करेगा। जैसे बाहर निकलने का खाना कोशिश करेगा तो आप ना सरक जाइएगा, तो इसलिए बोला जाता है कि आपको खाना खाते समय हंसना नहीं चाहिए। डेफिनेशन पे आते हैं। Pharynx is a broad funnel shape cavity of about ten to twenty, ten to twelve centimetre long. ये ten to twelve centimetre long होता है ये वाला structure. Lies behind the mouth, mouth के पीछे लाई कर रहा है। It serve as a common passage for both alimentary tract and respiratory tract. Alimentary tract मतलब फूड के लिए, रेस्पिरेटरी ट्रैक मतलब एयर के लिए। ओके, अब खाना तो निगल लिए हम लोग। अब खाना निगलने के बाद यहाँ से यहाँ का मैकेनिज़्म हम लोग पूरा पढ़ लिए। इसमें हम लोग टंग भी पढ़ लिए, इसमें हम लोग टीथ भी पढ़ लिए, फिर उसके बाद uvula, hard palate, soft palate सब कुछ पढ़ लिए, लैरिंग्स भी पढ़ लिए, ट्रैकिया भी पढ़ लिए। अब ना खाना को हमको नीचे तक पहुंचा के क्या करना है, स्टमक में डालना है, क्योंकि स्टमक में क्या होता है कि खाना के अंदर एच सी एल जाएंगे और उसके बाद खाना और टूटना स्टार्ट हो जाएगा। तो माउथ से स्टमक के बीच में एक रास्ता होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑसोफेगस। ठीक है, इसमें नॉर्मली इसमें स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं। स्मूथ मसल्स, मसल्स वाले चैप्टर में हम लोग पढ़े हैं, मतलब टिश्यू वाले चैप्टर में पढ़े हैं। एक ऐसा मसल जो हमारे कंट्रोल में नहीं होता है, इसमें स्मूथ मसल्स कुछ प्रेजेंट होते हैं। ओके, ये हमारे कंट्रोल में नहीं होता। अब जब खाना गया नीचे, जैसे कि ये बोलस है, ये ऑसोफेगस में जा रहा है, तो ये क्या करता है ना, कुछ ऐसे ऐसे काइंड ऑफ मूवमेंट करते हैं। ओके, और यहाँ से खाना ऐसे ऐसे करके मूव करते गया। अब ये वाले मूवमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिस्टालसिस। ओके, तो ऑसोफेगस का ये मूवमेंट है जिसकी वजह से खाना ईजिली स्टमक में आ जाता है। और ऑसोफेगस का जो लेंथ होता है वो 25 सेंटीमीटर एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग में होता है। ठीक है, oesophagus is a long narrow about 25 centimetre tube and it helps to transport the food from the mouth to the stomach. अब आते हैं नेक्स्ट स्टमक। अब फूड जो है, खाना जो है वो स्टमक में पहुंच चुका है। अब स्टमक में पहुंचने, स्टमक में पहुंचा तो अभी हम लोग स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, तो देखते हैं कि स्टमक में कौन-कौन से स्ट्रक्चर आते हैं, अगर वो डिवाइड है तो कितने पार्ट में डिवाइड है। ये ऑसोफेगस है, खाना यहाँ से आया, आने के बाद सबसे पहले ये स्टमक जो है तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है, fundus, cardiac, sorry कार्डियक, बॉडी एंड पाइलोरिक। ये जो पोर्शन होता है जहाँ पे ऑसोफेगस लाई कर रहा है, मतलब ऑसोफेगस जो जुड़ा है उसको हम लोग कार्डियक बोलते हैं। फिर बीच वाला पोर्शन को हम लोग बॉडी के नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद स्टमक जो है डिओडेनम से खुल जाता है, तो वो वाले पोर्शन को जहाँ से डिओडेनम के साथ खुल रहा है उसको हम लोग पाइलोरिक पार्ट बोलते हैं। तो तीन पार्ट है किसमें, स्टमक में। स्टमक में भी स्मूथ मसल्स लाई करते हैं। यहाँ पे भी डाइजेशन का प्रोसेस होता है। अगर आपका खाना ज़्यादा टफ खा लियो तो क्या होता है कि आपका ऑसोफेगस और पेट वगैरह जलने लगता है। तो इसी की वजह से होता है कि आपका खाना में एचसीएल का उस समय, उस समय क्या होता है कि पेट से एचसीएल बहुत ज़्यादा निकलना स्टार्ट हो जाता है, तो गैस वैस का भी मैकेनिज्म इसमें होता है, ठीक है। तो तीन पार्ट में डिवाइडेड है, cardiac part, body part and pyloric part. इसमें कौन से मसल्स प्रेजेंट होते हैं, स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होते हैं। और नॉर्मली ये कौन सा शेप का दिख रहा है आपको, ये जे शेप का स्टमक होता है। कहाँ पे प्रेजेंट है, अब्डोमिनल कैविटी में प्रेजेंट है, मतलब हमारे पेट में प्रेजेंट है। तो डेफिनेशन देखते हैं। Stomach is dilated J shape sac like structure of alimentary canal situated in the abdominal cavity. Abdominal cavity मतलब हमारा पेट वाला हिस्सा। स्टमक हो गया। स्टमक क्या था कि जे शेप का स्ट्रक्चर था और इसका जो लास्ट पार्ट था ऐसे घुमा हुआ था, ठीक है। वो वाला लास्ट पार्ट को हम लोग डिओडेनम बोलते हैं और वहाँ से क्या होता है ना, हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट हो जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब देखते हैं, ये नॉर्मली स्टमक है, ये जे शेप वाला पार्ट जो है ये डिओडेनम है। यहाँ से क्या स्टार्ट हो गया, हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन स्टार्ट हो गया। फिर उसके बाद नीचे आए कोई स्ट्रक्चर, ठीक है, ऐसे ऐसे घुमा घुमा स्ट्रक्चर जिसको हम लोग जेजुनम बोलते हैं। फिर उसके बाद अगेन थोड़ा और पार्ट नीचे आता है जिसको हम लोग इलियम के नाम से जानते हैं, ओके। तो स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होता है, नॉर्मली तीन पार्ट में डिवाइड होता है, डिओडेनम, जेजुनम एंड इलियम। सबका अपना अपना लेंथ है। डिओडेनम सबसे छोटा होता है, twenty to twenty five centimetre long. Jejunum उससे थोड़ा बड़ा होता है जो two point five metre long होता है। फिर three point five metre long ileum होता है। अब क्या बोला जाता है ना सबको कि बचपन में आप लोग केस सुने होंगे कि अगर कोई इंसान हेयर खा लिया तो वो उसके एलिमेंट्री कनाल में जाके फंस जाते हैं, फंसने के बाद उसका डेथ हो जाता है। तो आप ही बताओ ये कैसे होगा? मतलब एक पाइप के थ्रू अगर आप कोई हेयर को भी ट्रांसपोर्ट करो तो क्या होता है, ऊपर से लेके नीचे तक आ जाएगा, वहाँ पे डाइजेशन होगा, कैसे बाहर निकल के आपके हेयर जो है आपके इंटेस्टाइन में लपटा जाएंगे? ये नॉनसेंस वाली बात है। तो अगर आपको कोई ऐसा बोले तो आप वहाँ पे बताना कि हमारा जो इंटेस्टाइन है ना वो पूरा एक पाइप के तरह है, खाना अंदर ही है, उसमें से बाहर नहीं निकल के जो हेयर जो है वो पूरा बाइंड हो जाएंगे, ओके। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन का डेफिनेशन देखते हैं। Small intestine is coiled, coiled मतलब घुमा हुआ, नैरो मतलब पतला, मस्कुलर ट्यूब, ये मसल से पूरा मिलके बना होता है और इसका पूरा जो ओवरऑल लेंथ होता है वो सिक्स मीटर होता है, ओके।
It originate from the stomach, stomach से स्टार्ट हुआ है और कहाँ पे एंड होता है? सिकम। सिकम मतलब क्या, नॉर्मली, अ, ये स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद लार्ज इंटेस्टाइन स्टार्ट होंगे और लार्ज इंटेस्टाइन का जो पहला वाला पार्ट होता है उसको हम लोग सिकम बोलते हैं, ठीक है। तो कहाँ पे ख़त्म हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन? सिकम के एंड पे, ओके। अब हम लोग नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट जो है लार्ज इंटेस्टाइन। अब ना हम क्या किए ना कि नॉर्मली जो स्मॉल इंटेस्टाइन था उसको खोल के रख दिए, उसमें डिओडेनम था, जेजुनम था और इलियम था। डिओडेनम 20 टू 25 सेंटीमीटर लॉन्ग था, जेजुनम जो था 2.8 सेंटीमीटर लॉन्ग था और 3.5 सेंटीमीटर इलियम था, ठीक है। फिर उसके बाद ये कहाँ पे जाके अटैच हुए, एक गोल काइंड ऑफ स्ट्रक्चर जो लार्ज इंटेस्टाइन का होता है उसको हम लोग सिकम बोलते हैं, वहाँ पे जाके एंड हो जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। अब ये जो सिकम है ना, इसमें क्या होता है नॉर्मली इसमें सिम्बायोटिक बैक्टीरिया लाई करते हैं। कौन से बैक्टीरिया लाई करते हैं? सिम्बायोटिक बैक्टीरिया लाई करते हैं। सिम्बायोटिक बैक्टीरिया हम लोग पहले वाले क्लास में पढ़ चुके थे कि वो क्या होता है कि ये एक एसोसिएशन बनाता है, मतलब यहाँ पे जो दोनों मेंबर होंगे दोनों को बेनिफिट होगा। यहाँ पे जो बैक्टीरिया उसको भी बेनिफिट हो रहा है और यहाँ पे जो हम लोग हैं, हम लोग के अंदर लाइक कर रहे हैं, हम लोग को भी बेनिफिट हो रहा है। बैक्टीरिया को लाइक कैसे हो रहा है, उसको एक शेल्टर मिल रहा है रहने के लिए, और नॉर्मली हम लोग को कैसे बेनिफिट हो रहा है, वो बैक्टीरिया क्या करता है ना, हम लोग के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व के मदद से आरबीसी को मैच्योर करने में हेल्प करता है। अब आरबीसी का मैच्योरेशन कैसे होता है, अगर आरबीसी में से न्यूक्लियस गायब हो जाए तो उसको मैच्योरेशन बोलते हैं। तो ये सिम्बायोटिक बैक्टीरिया का काम यही है कि आज जितने भी आरबीसी के अंदर न्यूक्लियस है उसको हटा दो और उसको मार दो, और मारने के बाद ये आरबीसी को मैच्योर कर दो, जिसके वजह से हमारा जो ब्लड है और अच्छे से निकले। और ये नॉर्मली एक ऐसे काइंड ऑफ, जैसे कि ये सिकम है और ऐसे करके लाई है, मतलब एक होता है ना प्लेट के तरह लाई है, वो वाले स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लाइंड सैक, ओके। फिर उसके बाद हमारा जो लार्ज इंटेस्टाइन है वो चार पार्ट में डिवाइड होता है। सबसे पहले तो ascending colon, transverse colon, descending colon, फिर उसके बाद सिग्मॉइड। सिग्मॉइड नॉर्मली ऐसे करके घुमा हुआ है, आप ये वाला डायग्राम में हम आपको बताए थे। ये वाला जो था यहाँ से लेके यहाँ तक ascending colon, transverse colon, descending colon, फिर ऐसे जो घुमा हुआ था उसको सिग्मॉइड, फिर उसके बाद नीचे रेक्टम, फिर एनस, ओके। अब इंटेस्ट लार्ज इंटेस्टाइन के मसल्स होते हैं कुछ कुछ। यहाँ पर नॉर्मली क्या होता है ना, यहाँ पे कोई डाइजेशन वगैरह नहीं होता है। जितना भी डाइजेशन होना था अब तक का वो स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, डिओडेनम में हो चुका है। अब यहाँ पे क्या होगा कि जितने भी फूड है अगर कोई अब्जॉर्ब करना है Nutrition वगैरह, तो यहाँ पे सारे Nutrition अब्जॉर्ब हो जाएंगे और डाइजेशन वगैरह कुछ भी नहीं होता है। तो यहाँ पे जो जितने भी अनडाइजेस्टेड मैटर है यहाँ पे घूमते रहते हैं, यहाँ से ऊपर जाते हैं, फिर सीधा जाते हैं, फिर नीचे आते हैं, फिर रेक्टम में आके स्टोर हो जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ कुछ मसल्स होते हैं, जैसे कि लार्ज इंटेस्टाइन कुछ ऐसे फॉर्म में प्रेजेंट होता है। इसके बीच में कोई मसल्स प्रेजेंट होते हैं। ये मसल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, दिखने में कैसा दिख रहा है, ये गोल गोल दिख रहा है, तो इसको हम लोग सर्कुलर मसल के नाम से जानते हैं, ठीक है। और अंदर में थ्री पैरेलली अरेंज मसल्स होते हैं, एक दो तीन। अब ये मसल्स कैसे अरेंज है, लाइन बाय लाइन अरेंज है, सीधा सीधा अरेंज है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल मसल्स। ये सब क्या करता है ना कि फूड जो मैट, जो फूड पार्टिकल है अनडाइजेस्टेड, उसको ट्रांसवर्स करने में, ट्रांसफ़र करने में हेल्प करता है। फिर उसके बाद जो एक गोल सा स्ट्रक्चर आ गया ना कि बहुत सारा गोल गोल स्ट्रक्चर बन, मिलके बना है, तो एक गोल स्ट्रक्चर को हम लोग हॉस्ट्रा के नाम से जानते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद सेगमॉइड में आता है, रेक्टम में आता है, फिर बाहर निकल जाता है। तो यही क्या हो गया, लार्ज इंटेस्टाइन। डेफिनेशन देखते हैं। Large intestine is much shorter, मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन जो है छोटा होता है, तभी इसका नाम क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन, क्योंकि यहाँ पे कोई डाइजेशन वगैरह नहीं हुआ, ये मोटा काइंड ऑफ स्ट्रक्चर होता है ना, इसके वजह से। इसका जो लेंथ होता है नॉर्मली 1.5 मीटर होता है। वही अगर स्मॉल इंटेस्टाइन का देखें वो 6 मीटर लॉन्ग था and broader than small intestine, लेकिन क्या होता है कि ये थोड़ा मोटा होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या था, वो पतला था। इसका फंक्शन क्या है, Large intestine absorb mainly water. अगर हम लोग पानी पीते हैं तो हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में जाके अब्जॉर्ब होता है वो पानी, ठीक है, जिसकी वजह से हम लोग को एनर्जी मिलता है। प्यास तो मुंह पे ही बुझ जाता है, लेकिन एनर्जी वो वाटर से हम लोग के लार्ज इंटेस्टाइन में जब जाएगा पानी तब मिलता है, क्योंकि वहाँ पे अब्जॉर्प्शन का प्रोसेस होता है वाटर का। From the food remnant stores the remnants and afterward form stool. It eliminate to the exterior through the anus. उसके बाद जो स्टूल का फॉर्मेशन हो जाता है वो एनल के वजह से बाहर निकल जाता है। ओके, तो पूरा स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गया जितने भी आ रहे थे किसमें, डाइजेशन में। पहला क्या था, माउथ था, हम लोग इंजेशन किए माउथ के थ्रू, फिर उसके बाद डाइजेशन था, एलिमिनेशन था। तो अगले वाले क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे, डाइजेशन कैसे होते हैं, डाइजेशन के लिए कौन-कौन से एंजाइम्स रिस्पॉन्सिबल है। तो आज के क्लास के लिए इतने ही। तो होप सो आपको आज का क्लास समझ में आया होगा, सारे ऑर्गन्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर नहीं समझ में आया तो आप कमेंट सेक्शन में बताना। Thank you.